आज मैं सरकस के बारे में कुछ समाहने जनकारी की चर्चा करने का प्रियास कर रहा हूं सचमुस में सरकस किसी समय में बहुत ही महत्पुण एक गतिवीधी थी या मनुरंजन का एक साधन लेकिन आज के समय में सरकस के परदर्शन यह हम कहें कि सरकस दिखाने वालों की संख्य काफी कम होती जा रही है कारण कि मनरंजन के दूसरे-दूसरे साधन कि बजार में उपलब्द है और साथ-साथ नियम कानुनisia सब्ट होते जा रहे हैं बहुत ऐसे जानवर हैं जिनको आप सरकस में नहीं दिखा सकते हैं उन सब कारण के कारण ही आज सरकस दिखाने वालों की संख्या कौम होती जा रही है लेकिन मन में कौतुवल हर्दम रहता है कि सचमुच में सरकस क्या है और सरकस उन लोगों के लिए भी जो कि सरकस बहुत कौम देखें हैं या सरकस के बारे में जानते कौम हैं अमित्रों एक बहुत रोचक तथ्य है कि सचमुच में सरकस को आज के दिन ही अमेरिका में शुरू हुआ था और उस समय बहुत सिमित रूप में था लेकिन धीरे-धीरे इसका दाइरा बढ़ते गया और सरकस में अपनी कला के साथ साथ जानवरों के कला भी उसमें समीली थोने लगया और सचमुच में अगर देखा जाए तो मानव ने अपनी कला को जानवरों के द्वारा कैसे परसिछन किया जाता है कैसे उनको अपने अनुसार गतिवीधी कराया जा सकता है इन सारी विध्यों का या हम कह सकते हैं कि साथ-साथ हम अपनी कला का भी प्रस्तुती करते हैं सरकस के त्वारा तो मित्रों सरकस आज के समय में काफी कौम देखने को मिलता है लेकिन मानव के उन कलाओं का परदर्शन सरकस में ही होता है जिसमें हम देखकर सचबुच में सोच में पढ़ आते हैं कि इस तरह की कला हम दिखा सकते हैं या हमारी चमता इस तरह की है